आज हस्बैंड ने कहा कि लंच में बाजरा की रोटी बनाना और बेटे ने कहा, मम्मी, मेथी के पराठे बनाना। फिर क्या था, मैं सोचने लगी कि कुछ ऐसा बनाया जाए जिससे ये दोनों खुश हो जाएँ। तो बस मैंने फटाफट से तैयार किए बाजरा और मेथी के डिलीशियस पराठे और साथ में बनाई टमाटर की एक चटाकेदार, मज़ेदार सी चटनी। तो चलिए आपके साथ ये रेसिपी मैं शेयर कर देती हूँ। तो सबसे पहले देखिए मैंने ली है आधा किलो मेथी। मेथी को बहुत अच्छे से साफ़ कर लिया। मेथी के पत्ते पत्ते हमने लिए हैं, इसकी डंडियाँ हमने हटा दी हैं और मेथी को बहुत अच्छे से मैंने धो लिया है। और अब ये जो मेथी है इसे आपको बारीक बारीक कट कर लेना है। अब यहाँ मैंने एक बड़ा बर्तन लिया है और इसमें मैंने आधा कप बाजरा का आटा डाल दिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप गेहूँ का आटा। अब इसके अंदर हम कुछ मसाले ऐड कर रहे हैं। इसमें जा रहा है हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून इसमें जा रहा है धनिया पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला, वन फोर्थ टी स्पून डालेंगे हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून डालें साबुत ज़ीरा। अब आप सभी मसालों को इस आटे में बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। और अब यहाँ पर मैंने जो मेथी थी उसे बहुत ही बारीक बारीक कट कर लिया है और ये मेथी इसके अंदर डाल देंगे। और साथ में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है तो ज़रूर डालिएगा। अब यहाँ एक चम्मच ग्रेटेड लहसुन मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अगर आप लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं, बट इस तरह लहसुन डालकर आप इन पराठों को बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। सभी चीज़ें अच्छी तरह मिक्स कर दी हैं और अब यहाँ पर मैंने इसमें दो चम्मच घी डाल दिया है। आप घी नहीं डालना चाहते हैं तो घी की जगह ऑयल का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। घी को मैंने बहुत अच्छे से आटे में मिक्स कर दिया है और घी को मिक्स करने के बाद अब आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका डो लगाकर तैयार करेंगे। जिस तरह आप नॉर्मली चपाती के लिए डो लगाते हैं उससे हल्का सा हार्ड डो लगाएंगे, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट डो नहीं लगाना है। तो बहुत अच्छे से इसे गूंदना है और इसका डो तैयार कर लेना है। हमने इन पराठों को बनाने के लिए बाजरा के आटे का इस्तेमाल किया है, लेकिन इन्हें बेलने में, सेकने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। नॉर्मली जो आप मेथी के गेहूं के आटे के पराठे बनाते हैं ना, उससे एकदम डिफरेंट टेस्ट इसका आएगा और खाने में ये बहुत मज़ेदार लगेंगे। तो यहाँ आटा लगा लिया है, अब इसे ढक कर पाँच सात मिनट के लिए रेस्ट पर रखते हैं और इधर हम टमाटर की मज़ेदार चटनी बना लेते हैं। मैंने यहाँ पर तीन लाल टमाटर लिए थे, ये देसी टमाटर लिए हैं, इनकी ये चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है। टमाटर को रफली कट कर लिया है और इन्हें चॉपर के अंदर डालेंगे और बारीक चॉप कर लेंगे।
देखिए, यहाँ पर अगर आप इन्हें चॉप नहीं करना चाहते हैं तो आप इन्हें मिक्सी के जार में डालकर दरदरा सा पीस कर भी तैयार कर सकते हैं। तो मैंने इस तरीके का टेक्सचर इनका रखा है। इसी तरह के टमाटर इस चटनी में अच्छे लगते हैं। अब यहाँ गैस पर मैंने रखी है एक कढ़ाई और इसमें दो चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। सरसों के तेल में ये चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है। तेल गर्म होने के बाद मैंने इसमें आधा चम्मच साबुत जीरा डाला है। एक चौथाई चम्मच इसमें साबुत सौंफ डाल दें। अब यहाँ मैंने इसमें दो पिंच हींग डाल दी है। सभी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा भून लेना है।
अब यहाँ पर मैंने इसमें डेढ़ चम्मच लहसुन डाला है। मैंने लहसुन को घिस कर डाला है, आप चाहें तो बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। एक चम्मच ग्रेटेड अदरक डाल दिया है। अदरक लहसुन को हम लो टू मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा भूनेंगे। तो यहाँ पर देखिए इनका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो बस अब यहाँ मैंने इसमें डाल दी है आधा चम्मच राई और राई को भी इनके साथ में थोड़ा भून लेंगे। अब इस चटनी में कुछ मसाले मैं ऐड कर रही हूँ। तो इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। ये इसमें जा रहा है आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जो तीखा कम होता है और इससे चटनी का कलर अच्छा आएगा। आधा चम्मच धनिया पाउडर डाला है, आधा चम्मच नमक। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा भून लेंगे। मसालों को मैंने लो फ्लेम पर थोड़ा भून लिया है, कलर अच्छा आ चुका है। अब यहाँ मैंने दो हरी मिर्च को बारीक कट करके डाला है। साथ में जो टमाटर हमने चॉप करके रखे हैं वो इसके अंदर डाल दिए हैं। बहुत अच्छी तरीके से इसे आपको मिक्स करना है और इसे आपको लगातार चलाते हुए ऐसे ही लगभग एक डेढ़ मिनट के लिए कुक कर लेना है। और उसके बाद आपको इसके अंदर डालना है एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच आमचूर पाउडर। टमाटर की चटनी है, फिर भी थोड़ा सा आमचूर पाउडर डालेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप चाहें तो इस स्टेज पर इसमें थोड़ा सा गुड़ या थोड़ी सी चीनी भी डाल सकते हैं, तब भी ये चटनी टेस्टी लगती है। अब इसे लगभग दो मिनट के लिए आपको पकाना है और ये देखिए मज़ेदार सी टमाटर की चटनी है तैयार। फ्लेम ऑफ करें और इसे अलग निकाल लें। अब जो डो लगाकर हमने तैयार किया था वो अच्छे से सेट हो चुका है। तो बस इससे हम पराठे बनाएंगे। तो आपको इससे सबसे पहले लोई बनानी है। थोड़ा सा डो हाथों में लेंगे और दोनों हाथों के बीच में रखकर ऐसे गोल गोल चिकनी लोई तैयार कर लें। अब यहाँ मैंने इस लोई के ऊपर लगा दिए हैं थोड़े से सफ़ेद तिल और इन्हें ऐसे सेट कर दिया है। दोनों तरफ हम थोड़े थोड़े सफ़ेद तिल डाल देंगे, इससे पराठे दिखने में भी सुंदर बनेंगे और टेस्ट इनका बहुत बढ़ जाएगा। अब आप इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा डालें। तो दोनों तरफ मैंने थोड़ा थोड़ा सूखा आटा इसके ऊपर डाल दिया है।
और अब हम इसे बेलेंगे। तो पराठे को आपको अभी थोड़ा सा बेलना है, पूरा पराठा नहीं बेलना है। तो ये देखिए हमने थोड़ा सा इसे बेल लिया है और अब यहाँ पर इसके अंदर मैं थोड़ा सा घी लगा रही हूँ और घी लगाने के बाद अब मैं इस पराठे को पैक करूँगी। जिस तरह स्टफ़ पराठे आप पैक करते हैं ना, वैसे इसे पैक कीजिएगा। तो ये देखिए पराठे को हमने ऐसे पैक कर दिया है। इस तरीके से पराठा बहुत ही अच्छा फूलेगा। और बस अब पराठे को ऐसे पैक करने के बाद फिर से इसके ऊपर आप थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे दोनों तरफ और अब इस पराठे को हम बेलेंगे। तो जिस तरीके से नॉर्मली आप पराठे बेलते हैं ना, बस वैसे ही आपको इसे बेल लेना है। बस आपको ध्यान इस बात का रखना है कि पराठा कहीं से मोटा कहीं से पतला ना हो, सभी तरफ से इसे एक जैसा बेल कर तैयार करें। और अब हम इसे सेक लेते हैं। तो तवा पहले से ही गर्म कर दिया था और गरम तवे पर आपको इसे डालना है। फ्लेम मीडियम रखना है, एक तरफ से इसे सेकने दें और फिर इसे पलट दें और अब इसे दूसरी तरफ से भी आप सेकने दें। जब पराठा दोनों तरफ से थोड़ा-थोड़ा सिक जाएगा तब आप इसके ऊपर ऑयल, बटर या घी लगाएं और इसके बाद आप इसे पलट कर दूसरी तरफ भी आप घी, बटर या ऑयल लगा दें। अगर बेलते समय पराठे के किनारे टेढ़े-मेढ़े बन रहे हैं या कटे-फटे से बन रहे हैं तो आप इसे किसी ढक्कन की सहायता से काट कर गोल कर सकते हैं और फिर इसे इस तरह सेक सकते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया फूला फूला पराठा बना है। पराठे को हल्का हल्का प्रेस करते हुए दोनों तरफ से सेक लिया है। बहुत ही बढ़िया ये सेक चुका है। तो बस इसे हम निकाल लेते हैं और इसी तरह मैं सारे पराठे तैयार करूँगी। तो चलिए अब हम इन्हें गर्मा-गर्म सर्व कर लेते हैं। तो ये आए हमारे बाजरा मेथी के पराठे और टमाटर की मज़ेदार सी चटनी। साथ में मैंने धनिया पुदीने की चटनी भी रखी है। ये पराठे इतने ज़्यादा टेस्टी बने थे कि इन पराठों को खाकर हस्बैंड और बेटे ने कहा, अब तो हमें घर में जब भी मेथी आएगी तो यही पराठे खाने हैं, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी लग रहे हैं और साथ में जो चटनी है वो बहुत मज़ेदार है। तो आप भी ये रेसिपी ट्राई करें।